एक्वेशन दिया गया हमें, कमपाउंड है, कमपाउंड में जो कार्बन हैड्रोजेन बोंड है वो X, Y और Z थ्रू हमें इंडिकेट किया है और पूछा गया है एरेंज दी कार्बन हैड्रोजेन बोंड्स X, Y, and Z in decreasing order of their bond dissociation energies in homolysis तो हमें जो homolysis process रहेगा इन तीनों bond में, उसमें से कौनसे वाले bond में bond breaking थ्रू हमें ज्यादा energy देनी पड़ेगी, तो हमें उसके decreasing order में arrange करना है तो सबसे पहले हम Z वाला ही देखते हैं, अगर मैं यहाँ पे homolysis कर दूँगा, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे dot आ जाएगा, ऐसा करते हैं मैं फिर से एक बार यहाँ पे draw कर देता हूँ, जिससे समझाने में आसानी रहे, तो A वाला Z hydrogen है, यहाँ पे जो बोला गया है, वो Y है, और यहाँ पे जो बोला गया है, वो X है अगर मैं यहाँ homolytic fission कर दूँगा, तो यहाँ पे जो electron है, तो vinyl radical बन के आ जाएगा, जो सबसे ज़्यादा unstable रहेगा तो उसका मतलब A है, कि homolysis के पहले जो A वाला bond था, वो stabilized था, लेकिन अगर हमने homolysis कर दिया, तो यह unstable form में convert हो गया तो सिधी सी बात है, कोई भी अगर stable system होगी, वो unstable नहीं बनना चाहेगी, फिर भी हमें अगर उसे unstable बनाना है, तो हमें ज्यादा energy देनी पड़ेगी तो Z में क्या रहेगा, हमें ज्यादा energy देनी पड़ेगी, उसके बाद हम वाई वाला देखते हैं, को मान लीजे मैं यहाँ पर homolysis कर दूगा, तो यहाँ पर electron आ जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास allylic free radical बनके आ जाएगा, और allylic radical free radical तो stable रहता है, तो obviously हम बोल सकते हैं कि हॉमोलिटिक फिशन से पहले जो condition थी, उसके compare में हॉमोलिटिक के बाद जो form होता है, वो ज्यादा stable रहता है, तो उसका मतलब है, यह वाला easily तूड जाएगा, अगर easily तूड जाएगा, तो वाई में हमें energy कम देनी पड़ेगी, easily dissociate हो जाएगा, तो obviously है, Z से, Z वाले bond को break करने के compare में, Y वाले bond को ज्यादा energy नहीं देनी पड़ेगी, हमोलिटिक फिशन के लिए, अगर हम X की बात कर लेते हैं, मान लिजे, A वाला में ने hydrogen निकाल दिया, तो यह जो free radical बनता है, वो तो क्या हैगा, hyperconjugation through stable हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो hydrogen है, यहाँ पे दो hydrogen है, तो hyperconjugation के वज़े से stable बन पाएगा, तो हम के सत्ते तीनों में, Z है, Z मिसके जो Z वाला carbon hydrogen bond है, उसका homiletic fission के लिए सबसे ज्यादा energy देनी पड़ेगी, उसके बाद हमें X में देनी पड़ेगी, और सबसे कम कहाँ पे देनी पड़ेगी, Y वाले carbon hydrogen bond का homiletic fission करने में, क्योंकि वो सबसे stable system में convert होता है, allylic radical में convert होता है, तो हमारा answer के आना चाहिए, ZXY, तो हम देखते हैं, ZXY तो B is our correct answer हैगा,